प्रस्तुत है आचार्य कुबेरनाथ राय का निबंध उत्तरा फाल्गुनी के आसपास। वर्षा ऋतु की अंतिम नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी। हमारे जीवन में गदह पचीसी सावन मनभावन है, बड़ी मौज रहती है, परंतु सत्ताईसवें के आते आते घनघोर भाद्रपद के अशनि संकेत मिलने लगते हैं और तीसी के वर्षों में हम विद्युन्मय भाद्रपद के काम, क्रोध और मोह का तमिस्र सुख भोगते हैं। इसी काल में अपने अपने स्वभाव के अनुसार हमारी शिक्षा कृतार्थ होती है। फिर चालीसवें लगते लगते हम भाद्रपद की अंतिम नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी में प्रवेश कर जाते हैं और दो चार वर्ष बाद अर्थात उत्तरा फाल्गुनी के अंतिम चरण में जरा और जीर्णता के आगमनी का समाचार काल तुरंग दूर से ही हिनहिना कर दे जाता है। वास्तव में सृजन संपृक्त, सावधान, सतर्क, सचेत और कर्मठ जीवन जो हम जीते हैं वह है तीस और चालीस के बीच। फिर चालीस से पैंतालीस तक उत्तरा फाल्गुनी का काल है। इसके अंदर पग निक्षेप करते ही शरीर की षट उर्मियों में थकावट आने लगती है। अस्ति, जायते, वर्धते, ये तीन धीरे धीरे शांत होने लगती हैं, उनका वेग कम होने लगता है और इनके विपरीत तीन विपतर्णिमते, अपक्षीयते, विनश्यति प्रबलतर हो उठती हैं। उन्हें प्रदोष बल मिल जाता है। वे शरीर में बैठे रिपुओं के साथ साठ गांठ कर लेती हैं और फल होता है जरा के आगमन का अनुभव। पैंतालीस के बाद ही शीश पर कास फूटना शुरू हो जाता है। वातावरण में लोमड़ी बोलने लगती है, शुक और सारिका उदास हो जाते हैं, मयूर अपने श्रृंगार कलाप का त्याग कर देता है और मानस की उत्पल वर्णा मार कन्याएं चोवा चंदन और चित्रसारी त्याग कर प्रवज्ञा का वलकल वसन धारण कर लेती हैं। अतः बचपन भले निर्मल प्रसन्न हो, गधा पचीसी भले ही मधुमधुनी मधुनी हो, परंतु जीवन का वह भाग जिस पर हमारे जन्म लेने की सार्थकता निर्भर है, पच्चीस और चालीस या ठेल ठाल कर पैंतालीस के बीच पड़ता है।
इसके पूर्व हमारे जीवन की भूमिका या तैयारी का काल है और इसके बाद फलागम या निमिसिस की प्रतीक्षा है। जो हमारे हाथ में था, जिसे करने के लिए हम जन्मे थे, वह वस्तुतः घटित होता है 25 और 45 के बीच। इसके बाद तो मन और बुद्धि के वानप्रस्थ लेने का काल है। देह भले ही एक मधु, दो मधु, असंख्य मधु साठ वर्ष तक भोगती चले। इस 25-45 की अवधि में भी असल हीर रचती है तीसोत्तरी। तीसोत्तरी के वर्षों का स्वभाव शाण पर चढ़ी तलवार की तरह है। वर्ष प्रतिवर्ष उन पर नई धार, नया तेज चढ़ता जाता है चालीसवें वर्ष तक। मुझे क्रोध आता है उन लोगों पर जो विधाता ब्रह्मा को बूढ़ा कहते हैं और चित्र में तथा प्रतिमा में उन्हें वयोवृद्ध के रूप में प्रस्तुत करते हैं। मैंने दक्षिण भारत के एक मंदिर में एक बार ब्रह्मा की एक अत्यंत सुंदर तीसोत्तर युवा मूर्ति को देखा था। देखकर ही मैं कलाकार की औचित्य मीमांसा पर मुग्ध हो गया। जो सर्जक है, जो सृष्टि करता है, वह निश्चय ही चिर युवा होगा। प्राचीन या बहुकालीन का अर्थ जर्जर या बूढ़ा नहीं होता है। जो सर्जक है, पिता है, प्रॉफिट है, नई लीक का जनक है, प्रजाता है, वह रूप माधव या रोमांटिक काम किशोर भले ही न हो, परंतु वह दांत अक्षरा, बाल झरा, गलितम पलितम मुंडम कैसे हो सकता है? उसे तो अनुभवी पुंगव तीसोत्तर युवा के रूप में ही स्वीकारना होगा। जवानी एक चमाचम धारदार खड़ग है, उस पर चढ़कर असिधारा व्रत या वीराचार करने वाली प्रतिभा ही पावक दग्ध होठों से देवताओं की भाषा बोल पाती है। युवा अंग के पोर पोर में फास्फोरस जलता है और युवा मन में उस फास्फोरस का रूपांतर हजार हजार सूर्यों के सम्मिलित पावक में हो जाता है। मेरी समझ से सृष्टिकर्ता की, कवि की, विप्लव नायक की, सेनापति की, शूरवीर की, विद्रोही की कल्पना श्वेत केश वृद्ध के रूप में नहीं की जा सकती। अतः प्रजापति विधाता को सदैव तीस वर्ष के पट्ठे सुंदर युवा के सुंदर रूप में ही कल्पित करना समीचीन है।
वास्तव में तीसवां वर्ष जीवन के सम्मुख फण उठाए एक प्रश्न चिन्ह को उपस्थित करता है और उस प्रश्न चिन्ह को पूरा पूरा उसका समाधान मूल्य हमें चुकाना ही पड़ता है। किसी भी पुरुष या नारी की कीर्ति, गरिमा इसी प्रश्न चिन्ह की गुरुता और लघुता पर निर्भर करती है। गौतम बुद्ध ने उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग कर अमृत के लिए महाभिनिष्क्रमण किया। यीशु क्राइस्ट ने तीस वर्ष की अवस्था में अपना प्रथम संदेश सरमन ऑन द माउंट गिरिशिखर प्रजनन दिया था और तैंतीसवें वर्ष में उन्हें सलीब पर चढ़ा दिया गया। उनका समूचा उपदेश काल तीन वर्ष से भी कम रहा। वाल्मीकि के अनुसार रामचंद्र को भी तीस के आसपास ही, वास्तव में सत्ताईस वर्ष की वयस में वनवास हुआ था। उस समय सीता की आयु अठारह वर्ष की थी और वनवास के तेरहवें वर्ष में, अर्थात सीता के तीसवां पार करते करते ही सीता हरण की ट्रेजेडी घटित हुई थी। अतः तीसवां वर्ष सदैव वर्ण के महामुहूर्त में के रूप में आता है और संपूर्ण दशक उस वर्ण और तेज के दाह से आविष्ट रहता है। तीसोत्तर दशक जीवन का घनघोर कुरुक्षेत्र है। यह काल गदह पचीसी के विपरीत एक क्षुरधार काल है, जिस पर चढ़कर पुरुष या नारी अपने को आविष्कृत करते हैं, अपने मर्म और धर्म के प्रति अपने को सत्य करते हैं तथा अपनी अस्तित्वगत महिमा उद्घाटित करते हैं, अथवा कम से कम ऐसा करने का अवसर तो अवश्य पाते हैं। चालीसा लगने के बाद पैंतालीस तक यथास्थिति की उत्तरा फाल्गुनी चलती है, पर इसमें ही जीवन की प्रतिकूल और अनुकूल उर्मियां परस्पर के संतुलन को खोना प्रारंभ कर देती हैं और प्राण शक्ति अवरोहण की ओर उन्मुख हो जाती है। इसके बाद अनुकूल ऊर्मियां स्पष्टतः थकहर होने लगती हैं और प्रतिकूल उर्मियां प्रबल होकर देह की गांठ में बैठे रिपुओं से मेल कर बैठती हैं। मन हारने लगता है, सृष्टि अनाकर्षक और रति प्रतिकूल लगने लगती है, बुद्धि का तेज घट जाता है और वह स्वीकारपंथी कन्फर्मिस्ट होने लगती है और आत्मा की दाहक तेजीमयी शक्ति पर विकार का धूम्र छाने लगता है।
मैं तो यहाँ पर पैंतालीसवें वर्ष की बात कर रहा हूँ, परंतु मुझे स्मरण आती है दोस्तोवेस्की, जिसने चालीस वर्ष के बाद ही जीवन को धिक्कार दे दिया है। मैं चालीस वर्ष जी चुका। चालीस वर्ष ही तो असली जीवन काल है। तुम जानते हो कि चालीसवां माने चरम बुढ़ापा। दरअसल चालीस से ज़्यादा जीना असभ्यता है, अश्लीलता है, अनैतिकता है। भला चालीस से आगे कोई जीता है? मूर्ख लोग और व्यर्थ लोग। नोट्स फ्रॉम अंडरग्राउंड से। दोस्तोवेस्की की इस उक्ति का यदि शाब्दिक अर्थ न लिया जाए तो मेरी समझ से इसका यही अर्थ होगा कि चालीस वर्ष के बाद जीवन के सहज लक्षणों का परिवर्तन, परिवर्धन, सृजन का आत्मिक और मानसिक स्तरों पर ह्रास होने लगता है। पर मैं साठा तब पाठा की उक्ति वाली गंगा की कछार का निवासी हूँ। इसी से इस अवधि को पाँच वर्ष और बढ़ाकर देखता हूँ। यद्यपि दोस्तोवस्की की मूल थीसिस मुझे सही लगती है, शक्ति क्षय की प्रक्रिया चालीस के बाद ही प्रारंभ हो जाती है, यद्यपि वह अस्पष्ट रहती है। मैं इस समय 1972 ईस्वी में अपना अड़तीसवां पावस झेल रहा हूँ। पूर्वा फाल्गुनी का विकारग्रस्त यौवन जल पी पी कर मैं क्षिप्त से भी आगे एक पग विक्षिप्त हो चुका हूँ और शीघ्र ही मोह मूढ़ होने वाला हूँ। भाद्र की पहली नक्षत्र है मघा। मघा में अगाध जल है। पृथ्वी की तृषा आश्लेषा और मघा के जल से ही तृप्त होती है। यदि मघा में धरती की प्यास नहीं बुझी तो उसे अगले संवत्सर तक प्रतीक्षा करनी पड़ती है। न केवल परिमाण में बल्कि गुण में भी मघा का जल श्रेष्ठ है। मघा मेष की झड़ी झकोर का स्तवगान कवि और किसान दोनों खूब करते हैं। बरसए मघा झकोरी झकोरी, मोर दुई नैन चुए जस ओरी। मघा बरसी मानो दूध बरसा मधु बरसा। इस मघा के बाद आती है पूर्वा फाल्गुनी, जो बड़ी ही रद्दी कंडम नक्षत्र है। इसका पानी फ़सल जायदाद के लिए हानिकारक तो है ही, उत्तर भारत में बाढ़ वर्षा का भय भी सर्वाधिक इसी नक्षत्र काल में रहता है।
इसी से उत्तर भारतीय गंगा तीरी किसान इसे एक कीर्तिनाशा, कर्मनाशा नक्षत्र मानते हैं। इसके बाद आती है उत्तरा फाल्गुनी, भाद्रपद की अंतिम नक्षत्र, जो समूचे पावस में मघा के बाद दूसरी उत्तम नक्षत्र है। इसका पानी स्वास्थ्यप्रद और सौभाग्य कारक होता है। इस अड़तीसवें पावस में अपने जीवन का पूर्वा फाल्गुनी काल भोग रहा हूं। यद्यपि सा, साथ ही साथ द्वार पर उत्तरा फाल्गुनी का आगमन भी देख रहा हूं। चालीस आने में अब कितनी देर ही है। अतः आज पूर्वा फाल्गुनी का अंतिम पान पात्र मेरे होठों से संलग्न है। क्रोध मेरी खुराक है, लोभ मेरा नयन अंजन है और काम भुजंग मेरा क्रीड़ा सहचर है। इनको ही मैं क्रमशः विद्रोह, प्रगति और नवलेखन कहकर पुकारता हूं। भले ही यह विकार जल हो, भले ही इसमें श्रेय प्रेय गति मुक्ति कुछ भी न हो, परंतु इसमें जीर्णता और जर्जरता नहीं। यह जरा और वृद्धत्व का प्रतीक नहीं। पूर्वा फाल्गुनी द्वारा प्रदत्त विक्षिप्तता भी यौवन का ही एक अनुभव है। मुझे लग रहा था कि मेरे भीतर कोई उपंग बजा रहा है, क्योंकि मेरे सम्मुख काल पर, द्वार पर काल नट्टिन अर्थात उत्तरा फाल्गुनी त्रिभंग रूप में खड़ी है और मैं उसमें मार की तीन कन्याओं तृषा, रति, आरती को एक साथ देख रहा हूं। कांचन पद्म कांति, कर पल्लव, कुणित केश, बिंबाधर, विशाल बंकिम भ्रू, दक्षिणावर्त नाभि और त्रिवली रेखा से युक्त इस भुवन मोहन रूप को मैं देख रहा हूं और इसको आगमनी में अपने भीतर बजती उपंग को निरंतर सुन रहा हूं। उपंग एक विचित्र बाजा है। काल पुरुषों की उंगलियां चटाक चटाक पड़ती हैं और आहत नाद का छंदोबद्ध रूप निकलता है, बीच बीच में हिचकी के साथ। यह हिचकी भी उसी काल विदूषक की भणैती है और यह उपंग के तालबद्ध स्वर को अधिक सजीव और मार्मिक कर देती है। मैं अपने भीतर बजते यौवन का यह उपंग संगीत सुन रहा हूं और अपने मनोविकारों का छक कर पान कर रहा हूं। मुझे कोई चिंता नहीं। अभी वानप्रस्थ का शरद काल आने में काफी देर है। इस क्षण उसकी क्या चिंता करूं? इस क्षण तो बस मौज ही मौज है, भले ही वह कटुक्तिक मौज क्यों न हो।
काम भुजंग के डसने पर तो नीम भी मीठी लगती है। अतः यह काल नटी, यह पूर्वा फाल्गुनी या उत्तरा फाल्गुनी, यह नैना जोगिन कितनी भी भ्रांति, माया या मृगजल क्यों न हो, मैं इसके रूप में आबद्ध हूँ। इसमें मुझे वही स्वाद आ रहा है जो मायापति भगवान को अपनी माया के काम मधु का स्वाद लेते समय प्राप्त होता है। और जिस स्वाद को लेने के लिए वे परम पद के भास्वर सिंहासन को छोड़कर हम लोगों के बीच बार बार आते हैं। अतः इस समय मुझे कोई चिंता, कोई परवाह नहीं। परंतु एक न एक दिन वह क्षण भी निश्चय ही उपस्थित होगा, जिसकी श्रृंगारहीन शरद यवनिका के पीछे जीर्ण हेमंत और मृत्यु शीतल शिशिर की प्रेत छाया झलकती रहेगी। उस दिन तुम क्या करोगे? है तुम्हारे पास कोई बीज मंत्र, कोई टोटका, कोई धारणी मंत्र, जिससे तुम अगले 20-22 वर्षों के लिए इस उत्तरा फाल्गुनी के पगों को स्तंभित कर दो और वह अगले 20-22 वर्ष तुम्हारे द्वार देश पर शिथिल दक्षिण चरण ईशत कृषित किंचित जानु के साथ आभंग मुद्रा में नतग्रीव खड़ी रहे और तुम्हारे हुक्म की प्रतीक्षा करती रहे। है कोई ऐसा जीवन दर्शन, ऐसा सिद्धाचार, ऐसी काया सिद्धि जिससे बाहर बाहर शरद शिशिर पतझर हेमंत आए और जूझते हार खाते चले जाएं? परंतु मनस की द्वार देहरी पर यह उत्तरा फल फाल्गुनी एक रस साठ वर्ष की आयु तक बनी रहे, है कोई ऐसा उपाय? यह प्रश्न रह रहकर मैं स्वयं अपने ही से पूछता हूं। आज से तेरह वर्ष पूर्व भी मैंने इस प्रश्न पर चिंता की थी और उक्त चिंतन से जो समाधान निकला उसे मैंने कार्य रूप में परिणत कर दिया। परंतु इन तेरह वर्षों में असंख्य भाव प्रतिभाओं के मुंडपात हुए हैं और आज मैं मूल्यों के कबंध वन में भाव प्रतिमाओं के केतुकांतार में बैठा हूं। आज जगत वही नहीं रहा जो तेरह वर्ष पूर्व था। एक दार्शनिक, एक ग्रीक दार्शनिक की उक्ति है कि एक नदी में हम दोबारा हाथ नहीं डाल सकते, क्योंकि नदी की धार क्षण प्रतिक्षण और ही और होती जा, जा रही है। काल प्रवाह भी एक नदी है और इसकी भी कोई बूंद स्थिर नहीं। अतः शताब्दी के आठवें दशक के इस प्रथम चरण में मुझे उसी प्रश्न को पुनः पुनः सोचना है, कैसे जीर्णता या जरा को यदि संपूर्णतः जीतना असंभव हो तो भी फांकी देकर यथासंभव दूरी तक वंचित रखा जाए। कैसे अपने दैहिक यौवन को नहीं तो मानसिक यौवन को ही निरंतर धारदार और चिरंजीवी रखा जाए।
उस दिन तो मैंने सीधा सीधा उत्तर ढूंढ निकाला था। ययाति की तरह पुत्रों से यौवन उधार लेकर, अर्थात मैं कोई नौकरी न करके कॉलेज में अध्यापन करूं तो मुझे पचपन या साठ वर्ष की आयु तक युवा शिष्य शिष्याओं के मध्य वास करने का अवसर सुलभ होगा। मैं इनकी आशा, आकांक्षा, उत्साह, साहस, उद्यमता आदि से वैसे ही अनुप्राणित और आविष्ट रहूंगा जैसे चुंबकीय आकर्षण क्षेत्र में पड़कर साधारण लोहा भी चुंबक बन जाता है। परंतु विगत दशक के अंतिम दो वर्षों में जब मेरे ये बाल खिले सहचरगण छिन्नमस्ता राजनीति के रंगरूट बनने लगे, जब इन्होंने मेरे गुरुओं गांधी, विवेकानंद, विद्यासागर, सर आशुतोष की प्रतिमाओं का एवं उनके द्वारा प्रतिपादित मूल्यों का अनर्गल मुंडपात करना शुरू कर दिया, जब इनके नए दार्शनिकों ने कहना प्रारंभ किया कि अध्यापक और छात्र के बीच भी श्रेणी शत्रुओं का संबंध है, क्योंकि अध्यापक भी स्थापित व्यवस्था का एक अंग है और व्यवस्था का भंजन ही श्रेष्ठतम पुरुषार्थ है, तब देश में घटती हुई, घटित होती हुई इन घटनाओं पर विचार करके और क्रांति तथा नई पीढ़ी के दार्शनिकों यथा Herbert Marcuse, Che Guevara, Bernard Cohen आदि की चिंतन धारा से यथासंभव अल्प स्वल्पे परिचय पा करके मैं इस निष्कर्ष पर पहुंचा कि मैं इन अपने भाइयों, अपने हृदय के टुकड़ों के साथ जो आज छिन्नमस्ता राजनीति के रंगरूट हैं, कुछ ही दूर तक आधे रास्ते ही जा सकता हूं। विविध प्रकार के नारों से आक्रांत ये नए पुरुरवा, पुरुरवा का शब्दार्थ होता है रमों, आवाजों या नारों से आक्रांत या पूरित पुरुष। ययाति पुरानी पीढ़ी का प्रतीक है तो पुरुरवा नई पीढ़ी का। यदि मुझे यौवन उधार देंगे भी तो बदले में मुझे भी कबंध में रूपांतरित होने को कहेंगे, और मैं कैसे अपना चेहरा, अपनी आत्मसत्ता, अपना व्यक्तित्व त्याग दूं? छिन्न मस्त पुरुष बनकर यौवन लेने से क्या लाभ? बिना मस्तक के, बिना अपने निजी नयन मुख कान के इस उधार प्राप्त नव यौवन का नया अर्थ होगा? रूप, रस, गंध और गान से वंचित रह जाऊंगा। केवल शिश्नोदर वाला व्यक्तित्व लेकर कौन जीवन यौवन भोगना चाहेगा? कम से कम बुद्धिजीवी तो नहीं ही।
आत्मार्थ पृथ्वी त्यजेत। अतः मुझे चिर यौवन को इन शिष्य पुरुरवाओं की नई पीढ़ी से दान के रूप में नहीं लेना है। तेरह वर्ष पहले का चिंतित समाधान आज व्यर्थ हो गया है। मुझे अन्यत्र चिर यौवन का अनुसंधान करना है। कहीं न कहीं मेरे ही अंदर अमृता कला की गांठ होगी, उसे ही मुझे आविष्कृत करना पड़ेगा। जो बाहर बाहर अप्राप्य है, वह सब कुछ भीतर भीतर सुलभ है। मैं अपने ही हृदय समुद्र का मंथन करके प्राण और अमृत के स्रोत किसी चंद्रमा को आविष्कृत कर दूंगा। तेरह वर्ष पुराना समाधान आज काम नहीं आ सकता। मैं मानता हूं कि समाज और शासन में शब्दों के व्यूह के पीछे एक कपट पाला जा रहा है। मैं बाल खिल्लियों के क्रोध की सार्थकता को स्वीकार करता हूं, पर साथ ही छिन्नमस्ता शैली के सस्ते, रंगांध और आत्मघाती समाधान को भी मैं बेहिचक, बिना शील मुरव्वत के अस्वीकार करता हूं। अपना मस्तक काटकर स्वयं उसी का रक्त पीना तंत्राचार वीराचार हो सकता है, परंतु यह न तो क्रांति है और न समर। पुरानी पीढ़ी का चिर यक्षत्व मुझे भी अच्छा नहीं लगता। मैं भी चाहता हूं कि वह पीढ़ी अब खिजाब आरसी का परित्याग करके संन्यास ले ले। शासन और व्यवस्था के पुतली घरों की मशीन कन्याएं उनकी बूढ़ी उंगलियों के सूत्र संचालन से ऊब गई हैं और उनकी गति में रह रह कर छंद पतन हो रहा है। यह बिल्कुल न्याय संगत प्रस्ताव है कि पूर्व पीढ़ी अपनी मनुस्मृति और कौपीन बगल में दबाकर पुतली घर से बाहर हो जाए और नई पीढ़ी को, अर्थात हमें और हमारे बाल खिल्लियों को अपने भविष्य के यश अपयश का पट स्वयं बुनने का अवसर दे, जिससे वे भी अपने कल्पित नक्शे, अपने अर्जित हुनर को इस कीर्तिपट पर काढ़ने का अवसर पा सकें। यह सब सही है, परंतु क्या इन सब बातों की संपूर्ण सिद्धि के लिए इस पुतली घर का ही अग्निदाह, पुरानी पीढ़ी द्वारा बने कीर्तिपट के विस्तार का दाह, उनके श्रम फल का तिरस्कार आदि आवश्यक है? क्या ऐसा सब करना एक आत्मघाती प्रक्रिया नहीं? इस स्थल पर डॉक्टर राधाकृष्णन या आचार्य विनोबा भावे की राय को उद्धृत करूं तो वह क्रांति के इन दुग्ध कुमारों के लिए कौड़ी की तीन ही होगी।
अतः मैं लेनिन जैसे महान क्रांतिकारी की राय उद्धृत कर रहा हूं। 1922 ईस्वी में लेनिन ने लिखा था कि उस सारी सभ्यता संस्कृति को जो पूंजीवाद निर्मित कर गया है, हमें स्वीकार करना होगा और उसके द्वारा ही समाजवाद गढ़ना होगा। पूर्व पीढ़ी के सारे ज्ञान, सारे विज्ञान, सारी यांत्रिकी को स्वीकृत कर लेना होगा, उसकी सारी कला को स्वीकार कर लेना होगा। हम सर्वहारा संस्कृति के निर्माण की समस्या तब तक हल नहीं कर सकते जब तक यह बात साफ साफ न समझ लें कि मनुष्य जाति के सारे विकास और संपूर्ण सांस्कृतिक ज्ञान को आहरण किए बिना यह संभव नहीं, और उसे समझकर सर्वहारा संस्कृति की पुनर्रचना करने में हम सफल हो सकेंगे। सर्वहारा संस्कृति अज्ञात शून्य से उपजने वाली चीज नहीं और न यह उन लोगों के द्वारा गढ़ी ही जा सकती है जो सर्वहारा संस्कृति के विशेषज्ञ विद्वान कहे जाते हैं। ये सब मूर्खतापूर्ण बातें हैं, इनका कोई अर्थ नहीं होता। सर्वहारा संस्कृति उसी ज्ञान का स्वाभाविक सहज विकास होगी जिसे पूंजीवादी, सामंतवादी और अमलातांत्रिक व्यवस्थाओं के जुए के नीचे हमारी संपूर्ण जाति ने विकसित किया है। यह बात स्वामी दयानंद या पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी की होती तो बड़ी आसानी से कह सकते, मारो गोली, सब बुर्जुआ बकवास है। पर कहता है क्रांतिकारियों का पितामह लेनिन, जिसे एक कट्टर बंगाली मार्क्सवादी नीरेंद्र नाथ राय ने अपनी पुस्तक शेक्सपियर हिज ऑडियंस के पृष्ठ उनचास पचास पर उद्धृत किया है। आज प्रायः लोग पुकार कर कहते हैं, देखो देखो जोखिम उठा रहा हूं, मूल्य भंजन कर रहा हूं। अरे बंधु, जोखिम उठा रहे हो या नाम कमा रहे हो? यह तो आज अपने को प्रतिष्ठित बनाने और जागृत सिद्ध करने का सबसे सटीक तरीका, शॉर्टकट यानी तिरछा रास्ता है। जोखिम तुम नहीं उठा रहे हो, तुम तो धार के साथ बह रहे हो, और यह बड़ी आसान बात है। आज जोखिम वह उठा रहा है जो नदी की वर्तमान धारा के प्रतिकूल धारा के हुक्म को स्वीकारते हुए कह रहा है, मूल्य भी क्या तोड़ने की चीज है जो तोड़ोगे? वह बदला जा सकता है, तोड़ा नहीं जा सकता। मूल्य स्थिर या सनातन नहीं होता, यह भी मान लेता हूं, परंतु एक अविच्छिन्न मूल्य प्रवाह, एक सनातन मूल्य परंपरा का अस्तित्व तो मानना ही होगा। नए बाल खिले दार्शनिक कहेंगे, यह धार के विपरीत जाना हुआ, यह तो प्रतिक्रियावाद है। ऐसी अवस्था में मेरा उन्हें उत्तर है, कभी-कभी नदी की धार पथभ्रष्ट भी हो जाती है, वह सदैव प्रगति की दिशा में ही नहीं बहती।
वह स्वभाव से अधोगति की ओर जाने वाली होती है। और आज आज तो वन्या काल है। वन्या काल में धार पथभ्रष्ट रहती है। वह कर्मनाशा, कीर्तिनाशा, कालमुखी बनकर हमारे गांव को रसातल में पहुंचाने आ रही है। अतः इस क्षण हमारी प्यारी नदी ही शत्रु रूपा हो गई है। और यदि गांव को बचाना है तो हम धार के प्रतिकूल समर करेंगे। यदि हम अपना घर द्वार फूंक कर तमाशा देखकर मौज लेने वाले आत्मभोगी नीरों की संतानें नहीं हैं तो हमें इस नदी से समर करना होगा, करना ही होगा। यही हमारी जिजीविषा की मांग है और इसके प्रतिकूल जो कुछ कहा जा रहा है वह नई पीढ़ी की बात हो या पुरानी की, मुमुक्षा का भुक्तिभोग है, मुक्तिभोग है। यह सब विद्रोह नहीं, बुर्जुआ डेथ विश का नया रूप है। अतः मैं धार के साथ न बहकर अकेले अकेले अपने अंदर की अमृता कला का आविष्कार करने को कृत संकल्प हूं। बिना रोध के, बिना तट के जो धार है वह कालमुखी वन्या है, रोधवती और तटिनी नहीं। यूं यह तो मैं मानता ही हूं कि सर्जक या रचनाकार के लिए नॉन कन्फर्मिस्ट होना जरूरी है। इसके बिना उसकी शुश्रूषा प्राणवती नहीं हो पाती और नई लीक नहीं खोज पाती। अतः मुझे भी विद्रोही दर्शनों से अपने को किसी न किसी रूप में आजीवन संयुक्त रखना ही है। एक लेखक होने के नाते यही मेरी नियति है और इस तथ्य को अस्वीकृत करने का अर्थ है अपनी शिक्षा की सारी संभावनाओं का अवरोध। परंतु लेखक, कवि या किसी भी साहित्य का साहित्येतर क्षेत्र के सर्जक या विधाता को यह बात भी गांठ में बांध लेनी चाहिए कि शत प्रतिशत अस्वीकार या नॉन कन्फर्मिज्म से भी रचना या सृजन असंभव हो जाता है। पुराने के अस्वीकार से ही नए का आविष्कार संभव है, यह कुछ हद तक ठीक है, परंतु नए भावों या विचारों के उद्गम के बाद उपकरण या अभिव्यक्ति के साधन का प्रश्न उठता है और इसके लिए नॉन कन्फर्मिज्म को त्याग कर पचहत्तर प्रतिशत पुराने उपकरणों में से ही निर्वाचित संशोधित करके कुछ को स्वीकार कर लेना होता है। रचना की आइडिया के अस्वीकार के लिए तो अवश्य विद्रोही मन चाहिए, परंतु रचना का कार्य, प्रोसेस, आइडिया के आविष्कार के साथ ही समाप्त नहीं हो जाता। रचना प्रक्रिया में स्वीकारवादी मन की भी उतनी ही स्वीकार्यता है, उतनी ही आवश्यकता है, अन्यथा आइडिया या ज्ञान का क्रिया में रूपांतर संभव नहीं।
अतः प्रत्येक सर्जक या विधाता जीवन के चाहे जिस क्षेत्र की बात हो, विद्रोही और स्वीकारवादी दोनों साथ ही साथ होता है। शत प्रतिशत अस्वीकार के फैशनेबल दर्शन के प्रति मेरा आक्षेप यह भी है कि यह एक स्वयं आरोपित नो एग्जिट अर्थात द्वारा या वातायन रहित अवरुद्ध कक्ष है। इसको लेकर बहुत आगे तक नहीं जाया जा सकता है। यह दर्शन विषय और विधा दोनों की नकारात्मक सीमा बांध कर बैठा है और इसके द्वारा अपने स्व को भी पूरा पूरा नहीं पहचाना जा सकता है। तो स्व से बाहर इतिहास और समाज को समझने की तो बात ही नहीं उठती। यह शत प्रतिशत स्वीकार का दर्शन कभी अस्तित्ववाद का चेहरा लेकर आता है तो कभी नव्य मार्क्सवाद का, क्लासिकल मार्क्सवाद से भिन्न। और ये दोनों मानसिक बौद्धिक स्तर पर मौसेरे भाई हैं। ये एक ही ह्रासोन्मुखी संस्कृति की संतानें हैं। योग शास्त्र में मन की पांच अवस्थाएं कही गई हैं: क्षिप्त, विक्षिप्त, विमूढ़, निरुद्ध और आरूढ़। ये दोनों दर्शन विमूढ़ स्थिति के दो भिन्न संस्करण हैं, अतः दोनों त्याज्य हैं। यह बाढ़ वन्या का काल है। नदी अपनी दिशा भूलकर, कूल छोड़कर उन्मुक्त हो गई है। अतः बुद्धिजीवी वर्ग से धीरता और संयम अपेक्षित है। घबराकर वन्या की पथभ्रष्ट धार के प्रति आत्मसमर्पण करने की अपेक्षा जल के उत्तरण, वन्या के उतार की प्रतीक्षा करना अधिक उचित है। पानी हटने पर नदी फिर कूलों के बीच लौट जाएगी। नदी अपनी शैया यदि बदल भी दे तो भी नई शैया के साथ कोई कूल, कोई अवरोध तो उसे स्वीकार करना ही होगा। यह नया कूल भी उसी पुराने कूल के ही समांतर होगा। नदी तब भी समुद्रमुखी ही रहेगी, उलटकर हिमाचल मुखी कभी नहीं हो सकती। अतः इस वन्या नाटक नाट्य के विष्कंभक के बीच का समय मैं न तो बहुत महत्वपूर्ण मानता हूं और न बहुत चिंताजनक। मैं बिल्कुल अविचलित हूं। मेरा विश्वास है कि कल नहीं तो परसों हम अर्थात पुरानी पीढ़ी का युवा और मेरे बाल खिल्ले छात्र छात्राएं अर्थात नई युवा पीढ़ी दोनों मिलकर इस शासन एवं व्यवस्था के पुतलीघर की नृत्य कन्याओं के कथक नृत्य को साथ साथ संचालित करेंगे। यह पुतलीघर ऐसा है कि इसमें अनुशासित, संयमित, तालबद्ध कथक ही चल सकता है, अन्यथा जरा भी छंद पतन होने पर कोई न कोई भयावह पुतली एक ही झपट्टे में हड्डी हड्डी दांत तक का भक्षण कर डालेगी, क्योंकि इन पुतलियों में से कोई कोई विष कन्याएं भी हैं।
अतः मैं चेष्टा करूंगा कि अपने अंदर की अमृता कला का आविष्कार करके इस उत्तरा फाल्गुनी काल को 20-22 वर्ष के लिए अपने अंदर अंतर में स्थिर अचल कर दूं। बाहर बाहर चाहे शरद बहे या निधाघ निदाघ हू हू करे, तब मैं अपने बाल खिल्ले सहचरों के साथ व्यवस्था की इन पुतलियों का छंदोबद्ध नृत्य भोग सकूंगा। और एक दिन वह भी आएगा जब कोई चिल्लाकर मेरे कानों में कहेगा, फाइव ओ क्लॉक, पांच बज गए। कोई मेरे शीश पर घंटा बजा जाएगा, कोई हृदय में, कोई मेरे हृदय में बोल जाएगा, बहुत हुआ, बहुत भोगा, अब नहीं, अब अहम अमृतम इच्छामि, अहम वानप्रस्थ चरिष्यामि। और तब मैं व्यवस्था के पुतली घर की इन यंत्र कन्याओं से माफी मांगकर उत्तर पुरुष की जय जयकार बोलते हुए मंच से बाहर आ जाऊंगा और अपने को विसर्जित कर दूंगा, लोकारण्य में खो जाऊंगा। अपरिमित वृक्षोपम अवसर प्राप्त रिटायर्ड स्थाणुओं के महाकांतार में। पर अभी नहीं, अभी तो मैं विश्वेश्वर के साढ़ की तरह जवान हूं। आचार्य कुबेरनाथ राय का निबंध उत्तरा फाल्गुनी के आसपास, KathaVarta की प्रस्तुति। प्रस्तुत है आचार्य कुबेरनाथ राय का निबंध उत्तरा फाल्गुनी के आसपास। वर्षा ऋतु की अंतिम नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी। हमारे जीवन में गदह पचीसी सावन मनभावन है। बड़ी मौज।